एक नगर में एक राजा रहते थे। एक दिन एक विद्वान संत राजा के नगर पहुंचे। राजा संत के पास गया और उन्हें अपने महल में आने के लिए आमंत्रित किया। राजा ने संत की बहुत सेवा की। राजा की सेवा से प्रसन्न होकर और उस संत ने जाते समय राजा को एक ताबीज़ देकर गया और राजा से कहा कि जीवन में अगर तुम्हें बहुत ज़्यादा परेशानियां आने लगे और परेशानियां ऐसी हो कि ख़त्म होने का नाम भी ना लगे और आपको ऐसा लगना लगे कि अब सब कुछ ख़त्म हो गया है, तो आप इस ताबीज़ में एक कागज़ पर एक मंत्र लिखा हुआ है, उसको पढ़ लेना, लेकिन उससे पहले यह ताबीज़ आप खोलना मत। राजा ने संत द्वारा दिए गए ताबीज़ को गले में पहन लिया। कुछ दिन बाद राजा के नगर पर शत्रुओं का आक्रमण हो गया। शत्रुओं से राजा की सेना हार गई। राजा अपने प्राण बचाकर जंगल में भाग गया और छिप गया। उसे गुफा में शत्रु के सैनिकों के कदमों की आवाज़ सुनाई देने लगी। फिर राजा को लगा कि अब तो मैं फंस गया हूँ और अब सब कुछ खत्म हो गया है, यह सैनिक मुझे बंदी बना लेंगे और मुझे मार देंगे। तभी राजा को संत के ताबीज़ की याद आई और राजा ने तुरंत ताबीज़ खोला और कागज़ निकाला। उस कागज़ पर लिखा था कि यह समय भी कट जाएगा। हाँ, उस ताबीज़ पर यह लिखा हुआ था कि यह समय भी कट जाएगा। राजा को यह पढ़कर थोड़ा सुकून हुआ और फिर कुछ देर बाद सैनिकों के कदमों की आवाज़ भी आनी बंद हो गई। राजा ने गुफा से झांक कर देखा तो सैनिक वहां से काफ़ी दूर चले गए थे। फिर राजा अपने राज्य की तरफ पहुंच गया और उसके प्राण बच गए। तो इससे हमें यह सीख मिलती है कि अच्छे दिन हो या बुरे दिन हो, हमेशा नहीं रहते। हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि समय बदलता है। बुरा वक्त हो तो यह सोचना चाहिए कि यह समय भी कट जाएगा। ऐसी ही अच्छी कहानियों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।